Hello friends, welcome to Nishaz Food Planet. और आज हम आपको बताने जा रहे हैं बहुत ही हेल्दी weightlossdrink जो है carrot beetroot juice. तो चलिए ये हेल्दी ड्रिंक बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। Carrot beetroot juice के बहुत ही सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं, जैसे कि आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, आपकी बोन्स की स्ट्रॉन्ग करता है, ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है जिससे आपके फेस पर ग्लो आता है, और ये आपके लीवर के लिए अच्छा होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अच्छा होता है। इस जूस को बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं और यहाँ पर हमने दो बीटरूट लिया है, यहाँ पर हमने धनिया पत्ता लिया है और हमने चार से पाँच गाजर लिए हैं और यहाँ पर हाफ इंच हमने यहाँ पर अदरक का टुकड़ा लिया है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमें carrot और बीटरूट के आउटर स्किन को रिमूव करना है ताकि इसका जो कड़वापन होता है वो निकल जाए। इसके बाद इसे हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। हमें carrot और बीटरूट को बहुत ही स्मॉल पीसेस में कट कर लेना है ताकि ग्राइंड करते टाइम ये ईज़िली ग्राइंड हो जाए। आप इसे जूसर में भी निकाल सकते हैं इसका जूस, लेकिन आज हम आपको यहाँ पर बिना जूसर के इसका जूस निकालना बताएंगे। सो, हमने carrot को फाइनली चॉप कर लिया है। हम बीटरूट को भी फाइनली कट कर लेंगे स्मॉल पीसेस में। यहाँ पर हमने दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं, इसे भी फाइनली चॉप कर लेंगे। टमाटर हम इस जूस में इसलिए डालते हैं क्योंकि जो बीट रूट होता है वो थोड़ा सा गले में खराश पैदा करता है, इसलिए उसे उसमें हम टमाटर ऐड करते हैं। आप यहाँ पर चाहे तो लाइम जूस, नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। इसे भी स्मॉल पीसेस में कट कर लेंगे हम। यहाँ पर हमने हाफ इंच जिंजर लिया है। जिंजर में क्या होता है, एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ये बॉडी की स्वेलिंग को कम करती है। और ये हमने थोड़े से धनिया पत्ता लिया है, ये भी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इस मिक्सचर को हमने कट कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर मिंट लीफ भी यूज़ कर सकते हैं, वो ऑप्शनल है। अब यहाँ पर हमें इस मिक्सचर को ग्राइंड कर लेना है। सबसे पहले हमें आधी मिनट के लिए इसे थोड़ा सा मोटा ग्राइंड करना है।
आधे मिनट के बाद इसमें हमें डेढ़ गिलास पानी ऐड करना है और इसे हमने फाइनली अच्छे से महीन इसे ग्राइंड करना है। दो मिनट तक इसे हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसका अच्छा सा गाढ़ा पेस्ट बन जाए और ये छानने में आसानी हो। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से ग्राइंड हो गया है, आप देख सकते हैं। इसका पल्प अलग हो गया है और इसका जूस अलग हो गया है। अब इसे हमें छानना है। ये देखिए कितना अच्छा इसका मिक्सचर तैयार हुआ है। आप चाहें तो यहाँ पर इसे एज ए स्मूदी के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये जो रेसिपी है वो गुड सोर्स ऑफ फाइबर है, फैट फ्री है, कोलेस्ट्रॉल फ्री है, ग्लूटेन फ्री है। सो इसे आप स्मूदी के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए आपको इस मिक्सचर में हल्का सा काला नमक और चाट मसाला मिला करके यूज़ करना है। उससे आपको जूस के साथ में फ़ाइबर भी मिलेगा। और अगर आपको जूस चाहिए तो इसे आप छान भी सकते हैं। तो स्ट्रेनर की हेल्प से हम इसका जूस निकाल लेंगे। अगर आपके पास ऐसे छन्नी नहीं है तो आप मसलिन क्लोथ भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर वो भी ना हो तो फिर आप कोई कॉटन का कपड़ा जिसके पोर साइज़ थोड़े से बड़े हों उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, इसका पल्प अलग हो जाएगा और इसका जूस अलग हो जाएगा। ये बहुत ही ईजी और बहुत ही क्विक रेसिपी है और बहुत ही हेल्दी है। इस जूस को आप एक बार बना करके इसे दो तीन दिन तक फ्रिज में रख सकते हैं और इसे आप डेली मॉर्निंग में पी सकते हैं। ये आपके हेयर ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है, स्किन में ग्लो आता है इससे और वेट लॉस भी होता है। और इससे आपका ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल, शुगर भी कंट्रोल में होता है, क्योंकि ये जो रेसिपी है वो रिच सोर्स ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स है। और जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं वो बॉडी के जो फ्री रेडिकल्स होते हैं उसको रिमूव करते हैं और ये जो एजिंग प्रोसेस है उसको भी स्लो कर देता है। आपकी बोन्स भी स्ट्रांग होती है और इसमें एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज़ होती हैं। सो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। ये देखिए कितना अच्छा जूस निकला है। अच्छा, यहाँ पर एक बात है कि क्योंकि ये जो रेसिपी है वो आपके ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करती है, जिससे आपके फेस पर ग्लो आता है, आपका कलर फेयर होता है। तो अगर कोई ये सोचे कि मैं एक दिन में तीन चार ग्लास जूस पी लूँ और मेरे फेस पर बहुत सारा ग्लो आएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि किसी भी चीज़ की अति बुरी होती है। सो आपको डेली आप टू फिफ्टी एम एल इसे यूज़ कर सकते हैं अर्ली मॉर्निंग में। और इस जूस को आप हल्का सा गर्म करके पीजिए, उससे आपके ईज़िली डाइजेस्ट हो जाएगा। और इसमें आप थोड़ा सा काला नमक और चाट मसाला पाउडर यूज़ कर सकते हैं, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप यहाँ पर मिंट लीफ भी यूज़ कर सकते हैं।
इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं, लेकिन यहाँ पर आप इसे 250 ml से ज़्यादा मत लीजिए। और डेली अर्ली मॉर्निंग में इसे पीने से आपका ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहता है। वन वीक के बाद आप इसके रिज़ल्ट्स देख सकते हैं कि आपके बॉडी में क्या चेंजेस आए हैं, आपके फेस पर कितना ग्लो आया है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आपकी फेवरेट क्या है, beetroot juice या फिर स्मूदी? कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Tata, bye bye.